नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। आज मैं आपके लिए बिना गैस चलाए रक्षाबंधन स्पेशल बहुत ही डिलीशियस सी स्वीट्स लेके आई हूँ। तो इस स्वीट्स को तैयार करने के लिए हमने इस्तेमाल करा है पनीर का, और पनीर एकदम फ्रेश होना चाहिए। पनीर को हमने कद्दूकस कर लिया है, तो एकदम बारीक जाली से हमने इसे कद्दूकस करा है। आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी मिक्स कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम एक कप भरकर नारियल का बूरा। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा कप मिल्क पाउडर, आधा कप हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी, जिसे हमने मिक्सी में पीस के रखा था। तो रक्षाबंधन पर या किसी भी त्यौहार पर बाज़ार में जो मिठाइयाँ मिलती हैं वो काफ़ी मिलावटी होती है। अगर आप इस तरह से ये स्वीट्स तैयार करेंगे तो बहुत ही हेल्दी ये तैयार होगी। अब इसमें हमने डाला है इलायची पाउडर, और अच्छी सी खुशबू के लिए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के करीब वेनिला एसेंस। आप चाहें तो गुलाब जल या केवड़ा वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मुझे वेनिला एसेंस की खुशबू बहुत पसंद है स्वीट्स में। तो यहाँ हमने अपने सारे सामान को बाउल में छोड़ दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे मलाई का। तो मलाई आप दो-दो चम्मच करके डालिए। पहले आप दो चम्मच डालिए और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। तो चम्मच से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो आप देखेंगे ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही हम इसमें अपनी मलाई का इस्तेमाल करेंगे। तो दो चम्मच अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। और अगर आपके पास फ्रेश मलाई उस टाइम नहीं है तो आप दो से तीन चम्मच दूध डालिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो वापस से हम इसमें दो चम्मच मलाई डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी हम चम्मच से इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए सिर्फ दो से तीन चम्मच मलाई में ये तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे फ्रिज में। तो पंद्रह से बीस मिनट के लिए या आधा घंटे के लिए हम इसे रेस्ट कराएँगे, जिससे ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा और हमें मिठाई का जो भी शेप देना है उसे शेप देना बहुत ही इजी हो जाएगा। तो अब मैं इसे फ्रिज में रख देती हूँ। तो यहाँ मुझे इसे फ्रिज में रखे आधा घंटा हो चुका है और आप देखेंगे काफ़ी ड्राई हो चुका है। अब हाथों की सहायता से हम इसे मिक्स करेंगे।
तो यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आधा चम्मच हमने इसमें घी डाला है, जिससे इसे अच्छा सा हम चिकना कर लेंगे, जिससे हाथों में चिपकेगा नहीं। अब एक बटर पेपर का हमने इस्तेमाल करा है, उस पर से मिश्रण को हमने रखा है और मन चाहे आकार में आप इसका शेप दे दीजिए। तो मैंने कुछ इस तरह से इसे शेप दिया है, उसे गार्निशिंग करा है मैंने पिस्ते से। तो पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप इस तरह से गार्निशिंग करते हैं तो ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगती है। और यहाँ हम इसे बटर पेपर में अच्छे से टाइट फोल्ड कर देंगे। तो चारों तरफ से हम इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे, जिससे हमारा पिस्ता भी इस पर चिपक जाएगा और इसका एक अच्छा सा शेप भी आ जाएगा। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से रैप कर दिया है और जिस तरह से हम टॉफ़ी को फोल्ड करते हैं उस तरह से हम इसे भी किनारों से मोड़ देंगे। और वापस से मैं इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगी, जिससे इसे कट करना बहुत ही इजी हो जाएगा। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और हमने इसे फ्रिज से निकाल लिया है और ये देखिए कितनी अच्छे से ये सेट हो चुका है। और अब हम इसे मनचाहे आकार में कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं, पेड़े भी, पर हमने कुछ इस तरह से इसको शेप दिया है। तो इसे हम कट कर लेते हैं। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे भी कर लीजिए। मेरे चैनल पर आपको बहुत ही इजी सी रेसिपी देखने को मिलेगी और बहुत ही हेल्दी। तो यहाँ हमने इसे कट कर लिया है और इसे प्लेटिंग भी कर लिया है। तो तैयार है हमारी बिना गैस चलाए बहुत ही इजी सी स्वीट्स। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट
Rupal ki RASOI में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी रबड़ी की। तो जिसे हमने तैयार करा है बहुत ही इजी तरीके से और रबड़ी को हमने तैयार करा है ब्रेड के साथ। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को आपके साथ। इसे तैयार करने के लिए हमने ली है वाइट ब्रेड की स्लाइस। तो चार स्लाइस हमने अपनी ब्रेड में यूज़ करी है। अब जो उसके साइड के किनारे हैं उसे हम हटा देंगे, ये देखिए चक्कू की सहायता से। तो हमने ब्रेड की जो किनारी थी उसे हटा दिया है, इसे आप देख सकते हैं। और अब हम इसे मिक्सी जार में बारीक पीस लेंगे। इसे मिक्सी में डाल देते हैं और एक बार चला लेते हैं। तो ये कुछ इस तरह से तैयार होगी, आप देख सकते हैं पीसने के बाद। और इसे अब हम रख देंगे पीसने के बाद साइड में। ये देखिए अच्छे से बारीक पीस चुका है।
इसी के साथ हमने कढ़ाई गर्म होने रखी है और उसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच घी, जिससे हमारा जो दूध है वो तले में नीचे चिपकेगा नहीं। और इसी के साथ अब हम इसमें डाल देंगे एक लीटर दूध। तो दूध हमारा ऑलरेडी पहले से गर्म है और मलाई के सहित अपनी रेसिपी में दूध का हमने इस्तेमाल करा है। एक लीटर दूध में मैंने चार ब्रेड की स्लाइस का इस्तेमाल करा है अपनी रेसिपी के लिए। और इस दूध को हम अच्छे से एक बार मिक्स कर देते हैं और इसे मीडियम फ्लेम पे हम उबलने के लिए छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए। और बीच-बीच में आप इसे हिलाते रहिएगा जिससे ये नीचे चिपके ना। तो इस तरह से रबड़ी मैं अक्सर तैयार करती रहती हूँ और बहुत ही जल्दी से ये रबड़ी हमारी तैयार हो जाती है और बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि ये ब्रेड से तैयार हुई है। तो ये देखिए दूध हमारा उबलना स्टार्ट हो चुका है। तो दूध को हमें गाढ़ा नहीं करना है, बस उबालना है। पंद्रह मिनट बाद हम अपने इस दूध में डाल देंगे one fourth cup milk powder, जिससे हमारी रबड़ी में बहुत ही अच्छा रिच टेस्ट आएगा और ये हल्की सी गाढ़ी भी हो जाएगी। तो मिल्क पाउडर को हमने दो से तीन बार में अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है और इसे तले से हम हिलाते हुए पकाएंगे, जिससे ये मिल्क पाउडर हमारा नीचे चिपकेगा नहीं। दो तीन मिनट तक हम इसे हिलाते हुए पकाएंगे और मिल्क पाउडर हमारा बहुत ही अच्छे से इसमें मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप देसी चीनी। आप चाहें तो सिंपल चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने देसी चीनी का इस्तेमाल करा है, जिससे हमारी रबड़ी बहुत ही हेल्दी हो जाएगी। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ हमने मिल्क पाउडर और देसी चीनी डाली है। अब हम इसे एक बॉयल आने तक और पकाएंगे। बीच-बीच में हम इसे चमचे से ज़रूर हिलाएंगे जिससे ये नीचे चिपकेगी नहीं। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर, अभी तक आपने मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं करा है तो उसे भी कर लीजिए। आपको मेरे चैनल पे बहुत ही इजी और टेस्टी सी रेसिपी देखने को मिलेगी।
तो यहाँ हमारा दूध उबल रहा है और ये देखिए इसमें एक अच्छा सा बॉईल आने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे चार इलायची का पाउडर जिसे हमने कूट के रखा था और उसे भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, पर रबड़ी सिंपल ही अच्छी लगती है। यहाँ हमने फ्लेम को हाई करा है और हाई फ्लेम पे हम इसमें उबाली आने देंगे। तो आप देखेंगे चार से पाँच मिनट में हमारा जो दूध है बहुत ही अच्छी तरह से उबलने लगा है। और इसमें ऊपर मलाई भी आ चुकी है। इस स्टेज में अब हम इसमें डालेंगे अपनी बारीक पिसी हुई ब्रेड को। तो मिक्स कर देते हैं ब्रेड अपनी। तो बहुत ही जल्दी हमारी रबड़ी तैयार हो जाती है 20 से 25 मिनट में और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे बनाने के बाद फ्रिज में रखिए, ठंडा ठंडा खाइए, बहुत ही यमी लगेगी। तो ब्रेड हमने अपनी इसमें छोड़ दी है और ब्रेड डालने के बाद भी हम इसे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। घर में रखे सामान से हमारी ये डिलीशियस सी रेसिपी तैयार हो जाती है। तो यहाँ जितना भी किनारे पे चिपकी हुई मलाई है उसे भी हम बीच में करते जाएंगे। तो ब्रेड डालने के बाद भी हमने इसमें दो से तीन बॉईल अच्छे से आने दिए हैं और ये देखिए धीरे धीरे ये गाढ़ी होने लगेगी। आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये ठंडी होगी और भी गाढ़ी हो जाती है और खाने में बहुत ही डिलीशियस भी लगती है। यह बहुत ही अच्छे से हमारा ये दूध ब्रेड के साथ उबल चुका है।
और ये देखिए, बस हमें इसे इतना ही पकाना है। इस स्टेज में हम अपने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे पूरी तरह से हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्लेम को हमने ऑफ़ कर दिया है और इसे ठंडा कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे फ्रिज में रखकर भी ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद हम इसे किसी सर्विंग बाउल में सर्व कर लेते हैं। और यहाँ हमारी रबड़ी ठंडी हो चुकी है और मैंने इसे किसी बर्तन में निकाल लिया है। ये देखिए, कुछ इस तरह से ये दिखने लगी है। अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे कुछ पिस्ता और गुलाब की कतरन से। आप चाहें तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं। तो यहाँ इस पर डाल देंगे हम कुछ पिस्ते की कटिंग अपनी और उसी के साथ इस पर डालेंगे कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ और इसे हम रख देंगे फ्रिज में। तो बहुत ही डिलीशियस ही हमारी ये रेसिपी तैयार हुई है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और कैसी बनी मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.